Okay guys, today we are going to start exercise 14.2। तो देखिए 14.2 में सबसे पहला क्वेश्चन, इसमें अपने को क्या निकालना है, मॉड निकालना है। तो सबसे पहले सीखते हैं मॉड निकालना। यहाँ पे अपने को एक ग्रुप डेटा दिया हुआ है, तो सबसे पहले मैं आपके लिए मॉड का फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है। तो फॉर्मूले को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने क्वेश्चन डायरेक्टली पिक किया, क्योंकि जैसे क्वेश्चन से रिलेट करके जब आप फॉर्मूले को समझेंगे तो आपको थोड़ा जल्दी समझ में आएगा। तो जो मेरा मॉड होता है उसके लिए मैं ये फॉर्मूला यूज़ करूँगा। अब इस फॉर्मूला में L, F one, F zero, F two, H ये किस चीज़ को डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, वो समझते हैं। ओके, तो मॉड निकालने के लिए सबसे पहला काम आपको क्या करना पड़ता है, आपको एक मॉडल class फाइंड आउट करनी होती है, ठीक है। तो मॉडल class कौन सी होती है? मॉडल class वो होती है जो पूरे डेटा में जिस class की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है उसको अपन मॉडल class बोलेंगे, ठीक है। तो देखिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कौन सी class की है, ये 23 सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है। तो class कौन सी होगी मेरी, 35 से 45, यानी ये class को मैं मॉडल class बोलूँगा मेरी। क्लियर है ये चीज़? तो मैंने मेरी मॉडल class डिफाइन कर दी 35 से लेके 45 तक, ठीक है। अब देखिए इस फॉर्मूले में एल, एल जो होता है मेरा वो होता है मेरा मॉडल class का लोअर लिमिट। तो ये मेरी मॉडल class है, इसकी लोअर लिमिट क्या है, 35। तो एल की वैल्यू कितनी हो गई मेरी, 35। क्लियर है? तो मैंने एल की वैल्यू निकाल ली। अब समझते हैं F zero, F one and F two, ठीक है। एफ से आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि ये फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, बट किस चीज़ की फ्रीक्वेंसी है, कौन सी class की फ्रीक्वेंसी है, वो समझते हैं। देखिए एफ वन तो मेरे मॉडल class की फ्रीक्वेंसी रहेगी जो कि है मेरी 23, तो एफ वन, ठीक है, सेंटर वाली 0 1 2, तो जो सेंटर वाली है वो मॉडल class है, ठीक है, उसकी फ्रीक्वेंसी है। एफ ज़ीरो क्या है, एफ ज़ीरो है मेरी मॉडल class से पहले वाली class. मेरी मॉडल class से पहले वाली class कौन सी है, ये है 25 से 35। इसकी जो फ्रीक्वेंसी रहेगी उसको मैं बोलूँगा एफ ज़ीरो। क्लियर है? अब एफ वन से पहले वाली एफ ज़ीरो है तो एफ टू क्या होगी, तो एफ टू क्या होगी, उसके नेक्स्ट class, यानी मॉडल class के जो नेक्स्ट class है उसकी फ्रीक्वेंसी को मैं बोलूँगा एफ टू। समझ में आया? यानी जो सेंटर वाली फ्रीक्वेंसी है एफ वन वो तो मेरी मॉडल class की फ्रीक्वेंसी है, एफ ज़ीरो क्योंकि ज़ीरो वन से पहले आता है यानी उससे पहले वाली class की फ्रीक्वेंसी, एफ टू क्योंकि टू वन के बाद आता है यानी मॉडल class के बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी। क्लियर है? तो अपने पास क्या क्या आ गया, एफ ज़ीरो, एफ वन और एफ टू, ये भी आ गया। अब एच, एच तो आप सबको मालूम ही है, अपन पहले भी यूज़ करते आए हैं। एच अपनी क्या होती है, class साइज, ठीक है, upper class minus lower class limit. तो अपने केस में एच कितना हो जाएगा, अपने केस में एच है 10, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, यहाँ पे जो फॉर्मूला है उसमें जो जो वेरिएबल्स थे उन सबकी आपके पास वैल्यू आ गई, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, ठीक है, आपने वेरिएबल्स की वैल्यू निकाल ली, आपको जस्ट वैल्यू पुट करनी है और आपका मॉड आ जाएगा, ठीक है। मैं एक बार वापस समराइज कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट टाइम कर रहे हैं। देखिए मॉड निकालने के लिए सबसे पहला काम होता है मुझे एक मॉडल class फाइंड आउट करनी होती है। पूरे डेटा में मेरी मॉडल class कौन सी होती है? जिस class की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है उसे मैं मॉडल class कहता हूँ, ठीक है। अब मेरी मॉडल class फाइंड आउट हो गई। अब उस class में जो मेरी class की लोअर लिमिट है उसको मैं एल बोलूँगा, ठीक है। उस class की जो फ्रीक्वेंसी है उसको मैं एफ वन बोलूँगा, उससे पहले वाले class की फ्रीक्वेंसी को एफ ज़ीरो बोलूँगा, उसके बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी को एफ टू बोलूँगा। और एच, एच तो मेरी class साइज होती है, ठीक है। इन सब की वैल्यूज़ आप फॉर्मूले में पुट कीजिए और डायरेक्ट आंसर निकालिए, ठीक है। तो देखिए एम क्या हो जाएगा मेरा, एल प्लस, यानी एल कितना है मेरा thirty five plus F one minus F zero यानी ट्वेंटी थ्री माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, whole divide by two into F one, F one है ट्वेंटी थ्री माइनस एफ ज़ीरो यानी माइनस ट्वेंटी वन और फिर माइनस एफ टू यानी माइनस फोर्टीन, ठीक है। और ये पूरा मल्टीप्लाई बाय एच, एच कितना है 10, क्लियर है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा थर्टी फाइव प्लस ऊपर तो कितना आ जाएगा 2, और नीचे अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 11 और बाहर आपका 10 है ही, तो ये कितना हो जाएगा thirty five plus twenty by eleven. तो देखिए ये हो जाएगा thirty five plus one point eight one bar, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा thirty six point eight one bar. तो अगर आपको एक डेसिमल तक लिखना है तो आप लिख सकते हैं 36.8। क्लियर है। तो ये मेरा क्या आ गया, मोड आ गया। तो मेरा मोड कितना आया 36.8। अब मुझे क्वेश्चन में इसको कंपेयर करना है, किससे कंपेयर करना है, मीन से, ठीक है। तो मीन आप निकाल सकते हैं, पिछले वाले दोनों video मीन के ऊपर ही है, तो आप मीन अपने आप निकालिए, मैं आपके लिए यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ। मीन है मेरा 35.38, क्लियर है। तो आपको इनको कंपेयर करना है तो आप कंपेयर करके इजीली बता सकते हैं कि जो मीन है आपका वो मॉड से छोटा है। तो इस डेटा को कंपेयर करके और आप एक्स्ट्रा और क्या बता सकते हैं, आप ये भी बोल सकते हैं कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट्स हैं, ठीक है, वो 36.8 ईयर्स ओल्ड है, ठीक है। यानी सबसे ज़्यादा कौन सी एज वाले हैं, 36.8 ईयर्स वाले, क्योंकि मॉड क्या होता है, हाईएस्ट नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी जो होता है उसी को अपन मॉड कहते हैं, ठीक है। तो अपना मॉड 36.8 आया, यानी मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स की एज 36.8 है अप्रॉक्स। और 35.37 के लिए क्या बोल सकते हैं अपन, इसके लिए अपन बोल सकते हैं कि जो पेशेंट्स जो एडमिट हुए हैं उनकी एवरेज एज क्या है, 35.38। क्लियर है। तो आप एग्जाम में प्रॉपरली लिख सकते हैं maximum number of patients admitted in the hospital are of age 36.8 years approx, while on an average age of the patient admitted to the hospital is 35.38। Clear है।
तो पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब देखिए अगेन क्वेश्चन नंबर टू में सबसे पहला काम अपने को वही करना होगा, क्या? मॉडल class फाइंड आउट करेंगे। अब यहाँ पे देख के बताइए मॉडल class कौन सी है। देखिए हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है? 61। तो मेरी मॉडल class कौन सी हो गई? 60 से लेके 80 तक, ठीक है। तो ये मेरी मॉडल class हो गई। अब क्योंकि मेरे पास मॉडल class आ चुकी है तो मैं एल की वैल्यू लिख सकता हूँ। एल क्या होता है मेरा? मॉडल class की लोअर फ्रीक्वेंसी, तो एल मेरा हो जाएगा 60, ठीक है। उसके बाद मैं एफ ज़ीरो, एफ वन और एफ टू भी लिख सकता हूँ। एफ वन तो क्या है? मेरी मॉडल class की frequency which is sixty one. F zero क्या है? उससे पहले वाले class की फ्रीक्वेंसी यानी 52, और एफ टू क्या है? उसके बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी यानी 38। और एच, और एच मेरा क्या है? Class size which is 20। तो अब मेरे पास जो फॉर्मूले में वेरिएबल्स है सबकी वैल्यू है, तो अब मैं बड़े इजीली मॉड निकाल सकता हूँ। तो देखिए मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट करता हूँ। एल की जगह मैंने 60 पुट किया, बीच में प्लस लगाया, F one minus F two यानी sixty one minus fifty two whole divide by two into sixty one minus fifty two minus thirty eight whole multiply by twenty. Clear है? तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sixty plus nine upon thirty two into twenty. ठीक है, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में तो हो जाएगा sixty plus one eighty upon thirty two. तो अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा sixty plus five point six two five. तो जब आप इसको ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा sixty five point six two five. ठीक है, तो ये आपका आ गया मॉड, यानी मैक्सिमम नंबर ऑफ कंपोनेंट्स की लाइफ कितनी है, sixty five point six two five hours. ठीक है, क्योंकि मॉड आपको क्या बताता है, जो मैक्सिमम अपने पास अवेलेबल है। मीन क्या बताता है आपको, उसका एवरेज। तो मोस्ट ऑफ द कंपोनेंट्स होंगे उनका लाइफ टाइम कितना होगा, sixty five point six two five hours. Clear है? मीन, मोड, मीडियन, इनके कंसेप्ट आप क्लास नाइन से पढ़ के आए हैं। ठीक है, तो अगर आपको कुछ डाउट है इनके कंसेप्ट को और ज़्यादा डिटेल में समझना है तो आप हमारे क्लास नाइन की videos देखिए, बट आपको आइडिया है तो थोड़ा बहुत अपन यहाँ पे डिस्कस करते हुए चलेंगे। ओके, तो पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। सबसे पहला काम क्या है, मुझे मेरी मॉडल class फाइंड करनी है। तो देखिए मॉडल class कौन सी होगी मेरी, यहाँ पे सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कौन सी है, यहाँ पे फोर्टी। ठीक है, तो फोर्टी कौन सी class के लिए है, इस वाले के लिए। ठीक है, तो मेरी मॉडल class कौन सी हो गई, फिफ्टीन हंड्रेड से टू थाउजेंड। तो अब ये मेरी अगर मॉडल class है तो मैं एल भी बता सकता हूँ। एल मेरा कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हंड्रेड, इसी class की जो लोअर फ्रिक्वेंसी है या लोअर लिमिट है। ठीक है, उसके बाद क्या आता है, F zero, F one and F two. तो एफ वन तो मेरा हो जाएगा फोर्टी, एफ ज़ीरो मेरा हो जाएगा ट्वेंटी फोर और एफ टू मेरा कितना हो जाएगा थर्टी थ्री। क्लियर है। और एच मेरा कितना हो जाएगा इस वाले केस में, एच है मेरा फाइव हंड्रेड। ठीक है, अब मुझे कुछ नहीं करना, जस्ट फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखनी है और उसको सॉल्व करना है। तो मॉड मेरा हो जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड एल की जगह plus F one minus F zero यानी forty minus twenty four divide by two F one यानी two into forty minus F one minus F two into H यानी इंटू फाइव हंड्रेड। क्लियर है। तो फिर ये तो नॉर्मल maths है, आप बड़े इजीली सॉल्व कर सकते हैं। एटलीस्ट क्लास 10th के बच्चे से ये तो एक्सपेक्ट किया ही जा सकता है। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आपके पास जो मॉड एक्सपेंडिचर वो आएगा one eight four seven point eight three rupees. Clear है। और आपको इसमें मीन एक्सपेंडिचर भी पूछा है। ठीक है, तो मीन आप खुद निकाल सकते हैं, मैं आपके लिए डायरेक्ट लिख देता हूँ। तो मीन आपका एक्सपेंडिचर है two six six two point five. तो मीन और मोड को आप देख के बता सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द जो फैमिलीज़ हैं उनका एक्सपेंडिचर कितना है, इतना है। ठीक है, eighteen four seven point eight three. ठीक है, मोस्ट ऑफ द फैमिलीज़ का। बट एवरेज यानी सभी फैमिलीज़ का अगर एवरेज निकाला जाए तो ऑन एन एवरेज ये एक्सपेंडिचर है two six six two point five. ठीक है, यानी मोस्ट ऑफ द फैमिलीज़ का जो एक्सपेंडिचर है वो एवरेज से कम है। क्लियर है। ओके, तो पिक करते हैं question number four. Question number four में देखिए अगेन फर्स्ट काम क्या करना है, मॉडल class फाइंड करनी है। तो मॉडल class कौन सी हो जाएगी, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है यहाँ पे टेन, तो टेन कौन से class की फ्रीक्वेंसी है, थर्टी टू थर्टी फाइव। ठीक है, तो अपन ने अपनी मॉडल class फाइंड कर ली, तो अपन वेरिएबल्स की वैल्यू लिखना स्टार्ट करते हैं। एल मेरा कितना हो जाएगा थर्टी, मॉडल class की लोअर फ्रीक्वेंसी। ठीक है, एच मेरा क्या है, class साइज, तो class साइज मेरी यहाँ पे कितनी है फाइव। ठीक है, किसी भी class की upper limit minus lower limit करके देख लीजिए, आपको class साइज मिल जाएगी। ठीक है, उसके बाद क्या बचता है, F zero, F one and F two. F one तो क्या है टेन, मॉडल class की फ्रीक्वेंसी, उससे पहले वाले class की फ्रीक्वेंसी क्या है नाइन, उसके बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी क्या है थ्री। ठीक है, सारी वैल्यूज आ गई, फॉर्मूले में पुट कर दीजिए और आंसर निकालिए। ठीक है, तो पुट कर देते हैं, mod equals to thirty plus F one minus F zero यानी ten minus nine divide by two times of ten यानी two into ten minus F zero minus F two into H यानी इंटू फाइव। ठीक है, तो इसको आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा thirty plus one upon eight into five, तो हो जाएगा thirty plus five by eight. ठीक है, तो फाइनल वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी थर्टी पॉइंट सिक्स। क्लियर है, तो ये आपका हो गया मॉड। तो ये तो मॉड हो गया, आपसे एक्चुअली में मीन भी पूछा है, तो मीन अपन डायरेक्ट लिख देते हैं। ठीक है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू। क्लियर है, तो अगेन आपसे पूछा है कि इंटरप्ट द टू मेजर्स, अपन इसको क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में पूछा है तो अपन एक बार इसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए किसी भी डेटा में, ठीक है, ये तो ग्रुप डेटा है, अगर अपन अनग्रुप डेटा की बात करें तो मॉड क्या होता है, मॉड होता है मेरा वो वाला डेटा जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है।
अब क्योंकि यहाँ पे मुझे एक रेंज दे दी थर्टी टू थर्टी फाइव, ठीक है, जिसकी फ्रिक्वेंसी टेन है या सबसे ज़्यादा है, तो एग्जैक्ट वैल्यू मेरे पास नहीं है, तो ग्रुप डेटा के अंदर मॉड अपन इस तरह से निकालते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया basically most of the states जो हैं आपके, जहाँ पे number of students per teacher हैं वो थर्टी पॉइंट सिक्स है, ठीक है। बट अगर एवरेज किया जाए सभी स्टेट्स का तो वो है ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू, यानी मीन जो है number of students per teacher वो है ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू और मोस्ट ऑफ द केसेस में वो क्या है थर्टी पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो मीन मोड से कम या ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, depending upon your data. Clear है, ठीक है। तो पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अगेन सबसे पहले काम वही करेंगे, क्या निकालेंगे, मॉडल class. मॉडल class कौन सी हो गई आपकी, फोर थाउजेंड टू फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो इससे अपने पास एल की वैल्यू आ जाएगी, एल कितना हो गया मेरा फोर थाउजेंड, एच मेरा कितना है थाउजेंड, ठीक है, और F zero, F one and F two लिख सकता हूँ अब मैं। एफ वन तो मेरा एटीन है, उससे पहले वाले class की फ्रीक्वेंसी फोर, उसके बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी नाइन। जस्ट फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कीजिए, तो वैल्यूज पुट करते हैं अपन, तो मॉड हो जाएगा आपका four thousand plus eighteen minus four upon two into eighteen minus four minus nine whole multiply by thousand, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, तो ये आपका आ जाएगा four thousand plus eighteen minus four कितना हो जाएगा फोर, और four into thousand four thousand upon, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। और इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो आपके पास मोड कितना आ जाएगा four six zero eight point six nine five. तो अपन कह सकते हैं मोस्ट ऑफ द बैट्समैन ने कितने रन बनाए हैं, इतने रन बनाए हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सिर्फ मॉड पूछा है। ओके, तो पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो अगेन सबसे पहला काम क्या करना है आपको, मॉडल class फाइंड करनी है। तो मॉडल class कौन सी होगी आपकी, ये, क्योंकि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी है अपनी ट्वेंटी, तो मॉडल class क्या हो गई फोर्टी टू फिफ्टी। इससे अपने पास क्या आ जाएगी, एल की वैल्यू आ जाएगी, वो होगी फोर्टी, ठीक है। और एच अपना कितना है टेन है, और बाकी लिख सकते हैं अपन F zero, F one and F two. F one क्या है मेरी मॉडल class की फ्रीक्वेंसी विच इज़ ट्वेंटी, उससे पहले वाले class की फ्रीक्वेंसी ट्वेल्व, उसके बाद वाले class की फ्रीक्वेंसी इलेवन, ठीक है। कुछ नहीं करना, फॉर्मूले में डेटा पुट कीजिए और आंसर निकालिए। तो ये हो जाएगा forty plus F one minus F zero यानी twenty minus twelve upon two into twenty minus twelve minus eleven into ten. इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा forty plus eighty by seventeen, ठीक है। और इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा फोर्टी फोर पॉइंट सेवन। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग स्टूडेंट की जो ऑब्जर्वेशन थी उसमें मोस्ट ऑफ द टाइम कितनी कार पास होती थी, 44.7 अप्रॉक्स, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं 44.7 कार्स। क्लियर है? तो इसी के साथ ये एक्सरसाइज फिनिश होती है। काफ़ी इजी एक्सरसाइज थी, ठीक है। और नेक्स्ट एक्सरसाइज भी काफ़ी इजी है। तो see you in the next video.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring sessions. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.